हेलो गाइस, आज बात करेंगे हैंड ब्रेक की रिले की। जैसा कि आप देख रहे हैं ये हैंड ब्रेक रिले है और इसमें क्या प्रॉब्लम है ये मैं आपको बताऊंगा। जो पहले हम समझ लेते हैं कि देखिए इसमें फोर होज वाली जो कनेक्शन वाली ब्रेक रिले है, हैंड ब्रेक रिले, इसमें जो देखिए ये जो ऊपर वाली जो पाइप है ये ये हमारी हैंड ब्रेक लीवर से आती है। उसके बाद ये देखिए ये जो नीचे वाली है, ये मोटी वाली, ये टैंक से आती है जो यहाँ पे ऑल टाइम स्टॉक रहती है। और यहाँ पे दो होस है फ्रेंड्स, जो कि एक मिडिल वाली जो ब्रेक एक्चुएटर है उसकी उसमें जाते हैं हैंड ब्रेक रिलीज और अप्लाई करने के लिए। और देखिए और एक कनेक्शन है जो कि रियर वाली दोनों व्हील ब्रेक एक्चुएटर में जाते हैं हैंड ब्रेक रिलीज और अप्लाई करने के लिए। एक्चुअली फ्रेंड्स इसमें जो है ये कंटिन्यूसली एयर लीक हो रही है, जिसके वजह से क्या है टैंक में प्रॉपर एयर नहीं रह पा रहा है। तो चलिए हम इसे निकालते हैं और देखते हैं। और देखिए फ्रेंड्स इसमें क्या है कि प्रॉपर एयर नहीं बनने के कारण क्या है, इसकी टैंक में हम चेक करेंगे कि कहीं वाटर तो डिपॉजिट नहीं हो गए हैं, क्योंकि क्या है ये जो व्हीकल है ये प्रॉपर एयर रिलीज नहीं कर पा रही है और ये एट तक इसकी एयर नहीं जा पाती है। हमारी क्लस्टर मीटर के ऊपर में जो गेज लगे हुए हैं उसमें एट के ऊपर नहीं जा रहे हैं। तो हमने सारे होज की कनेक्शन को ओपन कर लिया है और इस रिले को हम बाहर करेंगे और हम चेक करते हैं टैंक को। चलिए हम टैंक को चेक करते हैं कि टैंक में कहीं वाटर तो डिपॉजिट नहीं हो गए हैं। तो चलिए हम इसे प्रेस करते हैं क्योंकि इसके अंदर बहुत ही एयर रहता है। जैसा आप देख रहे हैं फ्रेंड्स कि बहुत सारा इसके अंदर में वाटर डिपॉजिट है। ये डिपॉजिट क्यों होते हैं फ्रेंड्स वाटर? जब हमारी एयर ड्राइंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन से हमारी एयर रिलीज नहीं होती है एट पॉइंट बनने के बाद, तो क्या होता है कि जब नहीं बन पाती है तो वहां से रिलीज जब नहीं होगी तो वो एयर में मॉइस्चराइजिंग होती है, जिसके वजह से ये वाटर में कन्वर्ट होके टैंक में डिपॉजिट हो जाती है और यही वाटर जो है हमारी एयर ब्रेक सिस्टम में चली जाती है और सही तरीके से ब्रेक अप्लाई नहीं होती है। तो हम क्या करेंगे, इसे अच्छी तरीके से पूरी वाटर को हम दोनों टैंक से निकाल लेंगे, फ्रंट टैंक और रियर टैंक है इसमें। तो चलिए अब हम पीछे वाली टैंक में भी देख लेते हैं, चलते हैं पीछे की तरफ। देखिए इसमें भी हमारी जो है एयर और वाटर इसके अंदर मिक्स है, तो हमें प्रॉपर इसे निकालनी है। जैसा कि आप देख रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स ये जो वाटर डिपॉजिट हो जाती है उसके बाद क्या है, एयर की जो एरिया है वो कम हो जाती है, क्योंकि उसके अंदर में वाटर फिलअप हो जाता है और प्रॉपरली जो है जब आप ब्रेक अप्लाई करेंगे तो वो प्रॉपरली नहीं अप्लाई होती है। और इसमें इसमें प्रॉब्लम ये हो रही थी कि इस रिले से हमारी प्रॉपर पूरी ऑल टाइम एयर हमारी यहाँ से लीक हो रही थी। तो हम इसे निकालेंगे, निकालने के बाद देखेंगे कि आखिर क्यों ऐसा हो रहा था। जैसा कि आप देख रहे हैं ये दो पॉइंट जो है हमारी एक्चुएटर के लिए जाते हैं और इसमें दो पॉइंट है, एक पतली वाली जो कि हमारी हैंड ब्रेक लीवर से आती है और एक हमारी टैंक से आती है, जो यहाँ पे ऑल टाइम स्टॉक यहाँ पे स्टॉक रहती है एयर। तो चलिए हम इसे अब सारी बोल्ट को निकालते हैं और दोनों को अलग करते हैं इस रिले को। चलिए यहाँ से हमने इसे हटाया। देखिए फ्रेंड्स कितने सारे इसके अंदर में मतलब कचरे जमे हुए हैं। तो हमें क्या है, इसे वॉश भी कर लेनी है और सारी सील्स वगैरह चेक करनी है। चलिए ब्रीदर लाइन को खोलते हैं। ये हमारी यहाँ से रिलीज होती है हैंड ब्रेक। जब आप डालते हैं उस समय में यहाँ से एयर लीक होती है, माने निकलना चाहिए, ये नॉर्मल है। जैसा कि आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, इसके अंदर में देखिए ये बहुत सारा टूटा फूटा ओरिंग इसके अंदर में मिला है, जिसके वजह से ये सील को क्या है, ये सील को पूरी तरीका से अपनी सीटिंग एरिया पे बैठने नहीं दे रही होगी, जिसके वजह से ये लीक हो रही होगी। तो चलिए अब हम इसी सील को निकालते हैं और हम देखते हैं कि सील के अंदर में किसी तरह की प्रॉब्लम तो नहीं है। तो चलिए इसके अंदर देखिए एक ओरिंग होती है यहाँ पे, सारी एक एक पार्ट्स को हम डिसमेंटल करेंगे। देखिए ये स्प्रिंग है सील की, और चलिए अब हम सील को निकालते हैं। देखिए ये सील है, बट इसके ऊपर में लाइनिंग आ गई है, तो इसे भी हमें चेंज कर लेना चाहिए। और ये यहाँ पे एक नेट होती है, वो नेट को भी हम निकाल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स ये पिस्टन है जो कि हमारी जब हम हैंड ब्रेक की लीवर को देते हैं तो ये पिस्टन आके पुश करती है हमारी सील को। उसके बाद जो एयर यहाँ पे स्टॉक होती है वो हमारी ब्रेक एक्चुएटर में चले जाते हैं। चलिए अब हम इसे असम्बल करते हैं। देखिए ये पिस्टन में एक छोटी सी ओरिंग लगती है उसके अंदर, वो हम डाल लेते हैं। उसके बाद इसकी आउटर फेस में ओरिंग डाल लेते हैं ताकि इनर और आउटर से एयर लीक ना हो। जो हमारी हैंड ब्रेक लीवर से हमारी जो एयर आए वो हमारी लीक ना हो, तो आउटर और इनर की ओर ओरिंग को चेक करके अच्छी तरीक़ा से आप डाल सकते हैं इसको, ताकि हमारी जो ये पिस्टन है ये प्रॉपर हमारी काम करे। और इसमें जो है ग्रीस अप्लाई प्रॉपर करें ताकि हमारी जो फिटमेंट के टाइम में ये कहीं से हमारी जो ओरिंग है वो डैमेज ना हो जाए। तो हम देखते हैं इसको। चलिए हमारी यहाँ पे ये हमारी पिस्टन की तो हो गई, अब इसे हम अच्छी तरीक़ा से पुश करेंगे स्ट्रेट, ताकि ये नीचे हमारी चली जाए और किसी तरीके के हमारे जो ओरिंग है वो डैमेज ना हो। तो चलिए इसे हम पुश कर लेते हैं। देखिए ये हमारी पिस्टन जो है अपनी पोजीशन पे जाके बैठ गई। यहाँ पे देखिए ये पिस्टन है, यहाँ से एयर इसके अंदर आती है और ये पिस्टन बाहर आके हमारी सील को प्रेस करती है, जैसा कि मैंने आपको बताया। चलिए अब हम फिल्टर के ऊपर ओरिंग डाल लेते हैं। ये फिल्टर इसलिए दिए जाते हैं फ्रेंड्स कि हमारी कोई पार्टिकल्स जो है इसके एयर सिस्टम के अंदर ना चला जाए, ये इसके लिए यहाँ पे दिए हुए होते हैं। चलिए अब हम यहाँ पे सील यहाँ डाल लेते हैं। ये सील देखिए हमने न्यू सील लिया है इसे, देखिए कोई भी मार्क इसमें नहीं है। हम यहाँ पे रख लेते हैं सील को। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसकी जो हमारी फ़िल्टर है, फ़िल्टर को लेंगे और इसकी वाल्व में हम अच्छी तरीके से ओरिंग भी डाल लेते हैं यहाँ पे देखिए, जो कि ये पुश पुल होती है ये। यही हमारी अप डाउन होती है यहाँ से और इस जगह से ये प्रेस करके रखती है हमारी सील को और अंदर की तरफ़ से पिस्टन हमारे इसे दबाती है सील को और वो एयर जो है, जो वहाँ पे स्टॉक होता है रिले में, वो हमारी ब्रेक एक्चुएटर में चली जाती है। तो चलिए हम यहाँ पे फ़िल्टर डाल लेते हैं इस पे। इसके बाद इसमें ओरिंग डाल लेंगे और हम प्रेस करके उसे अच्छी तरीका से बिठा लेंगे। तो चलिए अब हम यहाँ से ये स्प्रिंग डाल लेते हैं। स्प्रिंग डालने के बाद हम इसे स्ट्रेट इसके अंदर डालेंगे और इसे सर्क्लिप से लॉक कर लेंगे। चलिए अब हम यहाँ से डाल लेते हैं, सर्क्लिप से इसे हम लॉक कर लेते हैं। लॉक करने के बाद हम इसे अगर चेक करना है तो चेक भी कर सकते हैं आराम से। चलिए यहाँ से पहले हम लॉक कर लेते हैं इसको अच्छी तरीक़ा से, ये लॉक हो जाएगी। उसके बाद हम ऊपर से ब्रीदर को लगा लेंगे। चलिए ये हमारी यहाँ पे लॉक हो गई है। अब हम इसकी फेस ओरिंग को डाल लेते हैं, जो कि हमारी जो दोनों बॉडी है अपर और लोअर की, उसकी मिडिल की जो ओरिंग है, ताकि यहाँ से एयर ना लीक हो, इसे हम डाल लेते हैं। जैसा कि आपने देखा इसमें दो पोर्ट यहाँ पे दिए हुए हैं। देखिए इस जगह पे अब हम देखेंगे इसमें सिंगल पोर्ट तो ऊपर वाली बॉडी में है और इसमें टोटल शायद तीन पोर्ट है। देखिए यहाँ पे तीन पोर्ट है, तीन पोर्ट है। अब दोनों को हम अटैच करते हैं। चलिए यहाँ से हम अटैच कर लेते हैं। अटैच करने के बाद हम देखिए इसकी पोजीशन को देख के हम अटैच कर लेते हैं। अटैच करने के बाद वोल्टिंग कर लेंगे और ये हम चलिए एग्जॉस्ट लाइन को हम डाल लेते हैं यहाँ से और एग्जॉस्ट को हम अच्छी तरीके से टाइट कर लेते हैं। उसके बाद हम इसे आसान से यहाँ पर चेक कर सकते हैं। यहाँ पे जब हम एयर बनाएँगे तो यहाँ पे आके स्टॉक हो जाएगी, लीक नहीं होना चाहिए कहीं से एयर। जब हमारी हैंड ब्रेक की लीवर से, पाइप से जब हमारी वहाँ से एयर आएगी उसके बाद ही यहाँ पे हमारी एयर आनी चाहिए इस होल में। तो जैसा कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो फ्रेंड्स तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें। Thank you, thank you for watching.